पीएम modi के लक्षद्वीप के दौरे पर टिप्पणी करना अब maldives के मंत्री के लिए भारी पड़ गया। अब इसके बाद maldives सरकार ने मंत्री मरियम शिनुआ को अब सस्पेंड कर दिया है।
दोस्तों, ये बड़ी एक डेवलपमेंट है कि maldives के तीन मिनिस्टर्स जो हैं उनको सस्पेंड कर दिया गया है।
इन तीनों ने भारत और पीएम modi के खिलाफ टिप्पणी की थी, जिसको लेकर काफी विवाद हो गया था और सोशल मीडिया पर hashtag boycott maldives social media पर ट्रेंड कर रहा था।
उनके प्राइम minister लक्षद्वीप गए हैं और वहां पे जाके आईलैंड्स को वो टूरिज्म के हवाले से प्रमोट कर रहे हैं। पचहत्तर सौ के करीब जो उनसे हैं होटल की बुकिंग कैंसिल कर दी गई है maldives के लिए और तकरीबन तेईस सौ पच्चीस सौ के करीब जो उनसे हैं एयर टिकट जो उनसे वो कैंसिल कर दिए गए हैं maldives के लिए, यानी कि उसे छोड़ के अब इंडिया की तरफ वो अपने कंट्री की तरफ जा रहे हैं।
जो maldives की गवर्नमेंट थी उन्होंने अपने आप को इससे डिस्टेंस पे रख लिया, उन्होंने कहा जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है।
यही maldives था ना जो चाइनीज कर्जे में डूबा हुआ था और चाइना ने इसको तकरीबन खत्म कर दिया था, तो भारत ने जाके मदद की थी।
कैक्टस में जब सत्ता परिवर्तन हुआ था, कू हो गया था, तो हमने बचाया गवर्नमेंट को, maldives गवर्नमेंट को। नीर में जब पानी का शॉर्टेज हुआ था, भारतवर्ष ने सपोर्ट किया। संजीवनी में कोरोना काल में हमने दवाई भेजे।
ये एहसान फरामोश रहते हैं, तो उन्होंने बदतमीजी की तो फिर भारत के भी सेलिब्रिटीज ने सही जवाब दिया। अक्षय कुमार ने कहा ना कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई भारत के लोगों के बारे में ऐसी बातें करने की।
modi साहब की और उनकी उनकी टीम की पॉलिसियां क्या हैं ये भी बताना चाहता हूं। चावल दुनिया में, पूरी दुनिया के अंदर चावल की एक्सपोर्ट जो है चालीस परसेंट इंडिया से जा रही है। रेड सी से वहां से या सी के साथ दूसरी चीज आ कौन सी रही है, वो तेल आ रहा है वहां से। तो वो अपने मुल्क की इन्फ्लेशन को, इकोनॉमी की ग्रोथ को कंट्रोल करके रखना चाहते हैं उस पर।
हेलो गाइस, स्वागत है आपका AFFAIR GOSSIPS NEWS में। तो video में आगे बढ़ने से पहले हर बार की तरह फिर से एक बेनती है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और bell icon दबाना मत भूलिएगा।
भारत ने अपने अड़ोस पड़ोस में सबका ख्याल रखा। बांग्लादेश की इमर्जिंग इकोनॉमी है तो वो हसीना वाजिद मानती हैं कि भारत की वजह से है। तो maldives के कुछ लोग जो हैं, तो आपको पता है कि वहाँ पे 95% पॉपुलेशन किस धर्म से ताल्लुक रखती है। तो ये एहसान फरामोश रहते हैं, तो उन्होंने बदतमीजी की तो फिर भारत के भी सेलिब्रिटीज ने सही जवाब दिया। अक्षय कुमार ने कहा ना कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई भारत के लोगों के बारे में ऐसी बातें करने की। और सचिन तेंदुलकर ने और बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने इस पर वो क्या है। और ये ट्रेंड maldives बाइकॉट, बाइकॉट maldives जो चल रहा है ट्रेंड, तो ये सही भी है। वो बात भी सही है कि देखें एक फैशन बन गया है, जिसको देखो मैं maldives में हूँ, मैं maldives जा रहा हूँ या जा रही हूँ। भारत के पास जितनी कोस्ट लाइन है किसके पास है बताओ? इतनी लंबी कोस्ट लाइन है, इतनी ब्यूटीफुल कोस्ट लाइन है। आप एक से एक जगह देखें, तमिलनाडु में, गुजरात में, महाराष्ट्र में, तेलंगाना या आंध्रा जो भी कह लें, केरला में, केरला से ज़्यादा खूबसूरत कोई जगह है?
फिर ये लक्षद्वीप है जो अनटच्ड है, कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है, ख़ासतौर पे वो लोग जो बीच वगैरह पसंद करते हैं। तब वो फैसिलिटीज़ भी वहाँ पे सरकार बना रही है और लोग प्राइवेट इन्वेस्टर्स कर रहे हैं। तो मालदीव के मिनिस्टर्स जो बदतमीज़ी कर रहे हैं, तो आप देखिएगा कि बहुत जल्द मालदीव की सरकार ऑफिशियली माफ़ी मांगेगी उस पे।
कि ये जो मिनिस्टर्स थे ये रिस्पॉन्सिबल थे बिकॉज इन्होंने प्राइम minister modi के बारे में और भारत के बारे में कुछ डेरोगेटरी रिमार्क्स जो थे वो दिए थे। और इस पे पहले तो जो maldives की गवर्नमेंट थी उन्होंने अपने आप को इससे डिस्टेंस पे रख लिया, उन्होंने कहा जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। और maldives की गवर्नमेंट ने इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन जारी की थी और ये कहा था कि जो प्राइम minister modi के बारे में जो रिमार्क्स हैं ये इसका हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं है। सुनने में ये आया कि maldives गवर्नमेंट जो है उसने उसको तकरीबन एक बड़ी तादाद में जो टूरिस्ट हैं वो इंडिया से जाते हैं और कहा जाता है कि सबसे बड़ी तादाद में टूरिस्ट इंडिया में जाते हैं रशिया और चाइना के अलावा। और कहा गया है कि हाईएस्ट नंबर विजिटर्स जो हैं वो जो दिसंबर 2023 का एक डाटा है उसके मुताबिक आप ये समझ लें कि तकरीबन अगर मैं कह सकूं तो 18 लाख के करीब टूरिस्ट वहाँ गए हैं। और उसमें देखें ये बड़ा डाटा है, ठीक है। और तकरीबन जिसे कह लें कि आप 2 लाख से ज़्यादा जो टूरिस्ट थे वो इंडिया से थे। So it's a big number in that sense, जो कि मेरे पास एक छोटे से स्टैटिस्टिक्स हैं। तकरीबन रशिया के भी 2 लाख के करीब ही हैं, चाइना के कोई पौने दो लाख के करीब जो टूरिस्ट हैं वहाँ पे गए हैं। So it's a big number in terms of Maldives जो इसकी डेस्टिनेशन जो समझी जाती है। uh, बाकी मुल्कों से भी टूरिस्ट जाते हैं लेकिन यूके से भी कम जाते हैं, जर्मनी में भी कम जाते हैं। इंडिया को क्योंकि बहुत करीब पड़ता है maldives और अच्छी टूरिस्ट स्पॉट्स हैं तो वहाँ पे इंडियंस बहुत ज़्यादा जाते हैं और बड़ा गए हैं। अब ये जो एक कंट्रोवर्सी जनरेट हुई बेसिकली, अब आप इमेजिन कर लें कि नरेंद्र modi का या भारत का कितना ज़्यादा असर रसूख है।
तो दोस्तों आज की video में इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए पीस आउट एंड जय हिंद।